चार महीने पहले जो सरकार बनी, झूठे वादे कर कर बनी और चार साल में लोगों को लग नहीं रहा कि छत्तीसगढ़ में कोई सरकार भी है। लेकिन कांग्रेस वो पार्टी है, इंदिरा गांधी वो नेता थी जिन्होंने देश को जोड़ कर रखा, आप सबको अधिकार दिए, संविधान की रक्षा करी। आज संवैधानिक संस्थाओं को जानबूझकर नीतिगत तरीके से कमजोर करने का काम मोदी सरकार कर रही है। साथियों, हम सब यहाँ Rahul Gandhi जी को सुनने आए हैं और आज सुबह दादी मुझसे मिल रहे थे तो मैंने पूछा कि आप सभा स्थल में चलिएगा। उन्होंने कहा नहीं, मैं सभा स्थल में जाऊंगा तो पूरी रैली का जो खर्चा है मेरे खाते में जुड़ जाएगा। तो मैंने कहा दादी, ये चुनाव जीतना है, खर्चे की चिंता छोड़ो, आप आओ, भाषण दो और जनता को बोलो मुझे वोट देकर जिताएं ताकि मैं सांसद बनकर दिल्ली में आप लोगों के लिए संघर्ष कर सकूं। साथियों, उन्नीस तारीख को लोकसभा का चुनाव है और मैं Rahul Gandhi जी को बता रहा था कि छत्तीसगढ़ में एक बदलाव की हवा चल रही है। चार महीने पहले जो सरकार बनी, झूठे वादे कर कर बनी और चार साल में लोगों को लग नहीं रहा कि छत्तीसगढ़ में कोई सरकार भी है। इसलिए पूरे देश में और खासकर इस प्रदेश में लोग बदलाव चाहते हैं। दस साल से जो सरकार दिल्ली में बैठी है, सिर्फ भाषण देना, जुल्मे देना, लोगों को बड़गड़ाना, आपस में लड़वाना, हिंदू मुसलमान को लड़वाना, आदिवासी जनरल कास्ट को लड़वाना, मंदिर मस्जिद की राजनीति करना, किसानों के साथ शोषण करना, नौजवानों को बेरोजगार रखना, आप लोगों ने देश में जो संपत्ति थी चंद लोगों के हाथ में देने का काम किया। छत्तीसगढ़ और देश में लोग कांग्रेस और इंडिया अलायंस को जिताना चाहते हैं और मुझे पूरा विश्वास है, जैसा दीपक जी बोल रहे थे, बस्तर की जनता सच्चाई को चुनेगी, बस्तर के लोग मेहनत करने वाले को चुनेंगे और राहुल जी के आदेश के अनुसार हम सब लोग जनता के बीच में रहकर आपकी सेवा करने के लिए आपके बीच हमेशा रहेंगे। देश में राहुल जी वो नेता हैं, जैसा अध्यक्ष जी बोल रहे थे, साढ़े चार हजार किलोमीटर पैदल चले कन्याकुमारी से कश्मीर तक, किसी बात की परवाह नहीं करी, बिना डरे चुनौती दी है भाजपा को, मोदी जी को, और कहा कि मैं लोगों को जोड़ना चाहता हूं, आप तोड़ना चाहते हो मजहब के नाम पर, धर्म के नाम पर, लेकिन भारत को जोड़ने का काम Rahul Gandhi जी ने किया। साथियों, माताओं, बहनों, मैं आप लोगों से अपील करना चाहता हूं, छत्तीसगढ़ में हम सरकार नहीं बना पाए, हमारी सरकार ने अच्छे काम किए पांच साल तक, लेकिन प्रचार के माध्यम से लोगों को बरगलाकर वोट ले लिया। पहला चरण का चुनाव उन्नीस तारीख को बस्तर में होगा और मेरा मन ये कहता है कि भारी बहुमत के साथ लखमा साहब यहां से संसद में जाएंगे और पूरे देश में संदेश जाएगा और छत्तीसगढ़ में यहां पर कांग्रेस पार्टी भाजपा से ज्यादा सीटें जीतेगी। मैं आप सब लोगों से आह्वान करना चाहता हूं, अभी राहुल गांधी जी विस्तार में आपको सारी बात बताएंगे, लेकिन कांग्रेस वो पार्टी है, इंदिरा गांधी वो नेता थी जिन्होंने देश को जोड़ कर रखा, आप सबको अधिकार दिए, संविधान की रक्षा करी। आज संवैधानिक संस्थाओं को जानबूझकर नीतिगत तरीके से कमजोर करने का काम मोदी सरकार कर रही है। मैं आप लोगों से आह्वान करता हूं, गणतंत्र को बचाने के लिए, लोकतंत्र को बचाने के लिए, संविधान को सुरक्षित रखने के लिए इस हाथ के निशान पर बटन दबाओ और कवासी लखमा जी को दिल्ली भेजो। हम सब मिलकर आपकी सेवा करेंगे। इसी के साथ मैं बड़े आदर और सम्मान के साथ हम सबके नेता आदरणीय राहुल गांधी जी को बोलने के लिए बुलाता हूं। उससे पहले आप जोरदार तालियों से राहुल गांधी जी का स्वागत करें।
ताज़ा खबरों के लिए विजिट करें The Fact India की वेबसाइट और डाउनलोड करें The Fact India app.